बुद मॉनिंग आज टॉपिक क्या स्टार्ट करेंगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर वेरी गुड तो क्या है रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर इसको समझते हैं कोदिकर देखिए सबसे पहला चीज कि बिन स्टूडेंट आपको ये तो पता हो भाया कि एरर क्या है अरे ठीक रेक्टिफाइड करेंगे पहले ये तो जान लें कि एरर क्या है चलें अच्छा आजो तैसीर अगर एक सड़र तुछ से कोई पूछ दे कि एरर क्या है मिस्टेक क्या है तो क्या कहोगे बोलो क्या कहोगे? सर सिंपल अने इंटेंशनल मिस्टेक इंटिक in financial information is quite error. सर एरर का मतलब हुआ वैसा गलती वैसा मिस्टेक जो इरादे से नहीं किया गया है उसके पीछे कोई इंटेंशन नहीं है कोई गलत भावना नहीं थी गलती हो गही simple गलती हो गई उस गलती को क्या करना है अपनी को rectify कर अच्छा इसका ये मतलब हुआ कि हमने कहीं न कहीं गलत इंट्री कर दिया बिलकुल अब उस गलत इंट्री को जब हम rectify इंट्री मार देते हैं तो वो क्या हो जाता है correct इंट्री अब देखिए जो mistake हुआ है वो तो error है है न तैसीन incorrect इंट्री हुआ यानि error हो गया हम उसको inverse कर दिये rectification इंट्री मार दिये इसका मतलब वो क्या हो गया correct हो गया very good अब एक बात समझेगा तो sir इस चाक्टर में हम लोग क्या क्या पहने वाले है सुना बोबा मेरी बात ध्याल से हमें दो चीजे समझनी है पहला कि error कितने तरक है और दूसरा error हुआ तो कहा हुआ क्यों sir मेरे भाई जिस तरह से doctor हम लोगों की बिमारी को ठीक करता वैसे आप भी तो accounts के doctor हो अगर आप को यही नहीं पता है कि बिमारी arise कहा हुई disease कहा हुआ तो आप ठीक कर लोगे क्या ठीक कर लोगे नहीं न उसी तरीके से आपको दो बाते समझनी है error है तो कैसा है यानि हम आपको यह भी सिखाएंगे type of error जानना error का type आप सीखोगे error कितने तरक है यह भी समझना होगा और error हुआ तो कहा हुआ यानि trial balance बनने से पहले यह trial balance बनने के बाद यह final account बननी के बाद इन सब पे हम आगे discussion करेंगे फिलहाल इतना समझते हैं कि error क्या है तो error का मतलब हुआ क्या हुआ साकीब क्या सोच रहे हो चलो being class पारो की बारे में नहीं ना लगत हो रहा है एकना खोए-खोए रहते होता हुआ जब से घुम क्या होना राजगी से तब कुछ जादा ही खोए-खोए हो तो error का मतलब क्या हुआ है unintentional mistake in financial information मेरे भाई हम लोगों को क्या करना है उस mistake को सही करना है correct हो जाए अब देखिए इस बाद को समझना बड़ा ज़रूरी है कि सर्मिस्टेक कहा हो रहा है वह error अलग-अलग stage में होता है कभी-कभी book of original entry में ही mistake हो गया journal मेरर हो गया subsidiary book बना रहे थे sales book वहाँ mistake हो गया purchase book, sales return purchase return, अलग-अलग जगह primary original entry में mistake हो गया कभी-कभी जब हम primary book से laser से, sorry journal से जब laser बना रहे थे तो laser में mistake हो गया जिस तरह आप उडॉक्टर बिमारी को समझता है ना कि इस इंसान को fever तो आ रही है क्यों आ रही है किस वजह से आ रही है infection कहा है blood infected है, viral infection है bacterial infection है क्या है, वैसे आप accounts के doctor बनने वाले हो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है कि error तो हुआ, लेकिन error हुआ कहां, किस जगह हुआ ताकि हम उसको क्या कर सके rectify कर सके अब error बहुत जगह हो सकता है trial balance से पहले trial balance के बाद final account बनने के बाद हो सकता है book of primary entry यानि book of, sorry, original entry में mistake हो गया, नहीं हो सकता है, हम journal बना रहे थे mistake हो गया, गलत अमाउट record करती है हम subsidiary book बना रहे थे, गलत अमाउट record करती है हम original entry से यानि primary book से laser में post कर रहे थे वहाँ mistake हो गया तो यह सब mistake हो सकता है चलिए, अब देखी सवाल है अगर अभी कभी कोई आपसे पूछ दे, कि भाईया मेरे rectification किसको कहते है rectification क्या होता है, error तो तुमने बता दिया, what is rectification, simple कहिएगा rectification means the act of correcting something or making something right, यानि rectification वो act है जिससे हम किसी गलत चीज़ों को सही करेंगे, यानि हमनों भी accounts के गलत recording को गलत journal entry को सही journal entry करके rectify entry marker क्या करेंगे, correct करेंगे बोलो, समझें आप लोग तो rectification का मतलब क्या हुए अपरति act of correcting something या making something right कोई दिक्कार पका चलिए सुनिए अब हम लोग आते हैं page number two मेरी बात को ध्यान से समझें बोग जेटरली अकाउंट्स प्रिपेर कौन करता है अकाउंटेंट अकाउंटेंट एक human being है ना यार एक इंसान है ना है की नहीं है गलती नहीं होगी है क्यों नहीं होगी एक एक जांपल ले लो बाबुलाल हमारे अकाउंटेंट है बाबुलाल से गलती नहीं हो सकती है क्यों नहीं हो सकती है अरे बाबुलाल human being है और human being का नीचे है कि mistake तो हम लोग भगवान थोड़े है इंसान नहीं होगी mistake हो सकता है हम recording के समय mistake हो गया posting में mistake हो गया नहीं हो सकता है, बिल्कुन मिस्टेक तो एकदम हो सकता है, तो देखिए, कहता है, however, such error are located after some time, अब दोस्त ये मिस्टेक तुरन तो पता नहीं चलेगा, कि गलती हो गई, आप बाहर का पानी पी लिए और infected हो गए, तुरन पता चलेगा क्या है, कि भईया, अब हमको टाइफोड और जॉन्डिस होने वाला है, नहीं, जब टाइफोड और जॉन्डिस हो जाती है, तो याद करते हैं, अरे, हमने वहाँ पानी पी लिया था बाहर का, समोसा खाया, और पानी धगर लिया उसका, लगता है वहीं से बीमार को रहे हैं, वहीं दोस्त, बापो लाल को क्या लगता है, कि तुरत तुमको अपना एरर पता हो जाएगा, नहीं भाईया, यह मिस्टेक जब भी पता होगा, तो सर्टें टाइम के बाद, कुछ वक्त के बाद, एक्जामपल, टाल बैलेंस मैच नहीं किया, मिस्टेक मिल गया, पाइनल अकाउंट बना रहे थे, वहाँ निस्टेक मिल गया, तो मोरल ऑग स्टोरी कि जब आप मिस्टेक को कर लेते हैं, जब आप मिस्टेक को जान लेते हैं, तो आप क्या करते हैं? रेक्टिफाइंट ट्री करते हैं, हं न? तो सबसे पहले मैं आपको ये समझाने की कोशिस कर रहे हैं कि error आपको तुरंट नहीं पता चलने वाला है वो जब ही मिलेगा सुचो ना अगर बागुलाल को अभी ही mistake मिल जाता तो आप ठीक नहीं कर देते example तुम एक्जाम देने गए और गलत बनाए और उसी समय पता हो जाता कि गलत सौल कर रहे हैं तो तुरंट उसको ठीक नहीं कर देते पता कब चलता है घर आए मिलाए हाई रबा क्या हो गया क्या से क्या हो गया फिर आप गाने लगते हैं क्या से क्या हो गया moral of the story वैसे हमारे बागुलाल के साथ हो रहा है recording कर दिया posting कर दिया और कुछ time के बाद इनको पता चला कि भाईया यह तो हम blunder कर दिये हैं भाईया mistake हो गया है अचो कि वेव सीरे जादा देखते हैं तो इनका tone भी वैसे ही हो गया है गलती हो गया है तो भाईया हम अपने बागुलाल को क्या बोलेंगे तुमसे ना हो पाएगा तुम पहले ठीक करो जाकर तो अब यह क्या करेंगे rectification of error करेंगे मतलब उस error को rectify करेंगे तो कैसे rectify होगा उसके लिए accounting entry करना पड़ेगा rectification entry करना पड़ेगा आगे चलाएं अब देखिए इसका एक बड़ा अच्छा golden rule है इसको समझ लीजिए थोड़ा सा हम इसको increase करते हैं अब समझ जाएगा तो अध्यान से समझने की कोशिस कीजिएगा क्या करना है तो क्या करोगे इस बात को पहले समझ देखिए देखिए माल लिजिए कि किसी अकाउंट को हमको डेबिट करना था और हम डेबिट नहीं किए क्या करना था या क्या करना है डेबिट करना है हम डेबिट नहीं किए बाबुला लाया दोड़ा दोड़ा सर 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 बताएए न क्या करें तो बाबुलाल कुम क्या बोलेंगे अरे मेरे भाई उसको डेबिट करना था ना तो जाओ जाकर और डेबिट कर दो अरे डेबिट कर दो ठीक हो जाए रहा सिंबल वो गया और उसको और डेबिट कर दिया सही हो गया फिर बाबुलाल दोड़ा दोड़ाया सर देखिए ना credit balance कम दिख रहा है, पुझे क्या कर दिये, बाबुलाल कहता है सर हम credit में कम किये, हम बोले यार इतने त्यों टेंशन ले रहे हैं, जाओ उसको credit कर दो, अरे कम credit किये हो तो credit, credit कर दो, है ना, इसे देखिए हमने लिख भी दिया credit कर दो, credit आपको पता है, फिर सर, जादा debit हो गया है, एक laser मेना debit balance जादा दिख रहा है सर, बढ़ गया है सर, क्या करें, फिर हम कहें तुम से ना हो पाएगा, जाओ, जिसको तुम जादा debit कर दिये थे, वापस क्या कर दो, credit कर दो, वो पुझा कैसे सर, हम बोले रहे भाई, जादा debit किये हो तुसको घटा अगर तुम वाइटनर लगाने लगे और करेक्शन टेप लगाने लगे तो अकाउंट्स की अपनी authenticity होगी, बाबुलाल बुलाहा सर, बतवा को आप सही कह रहे है, हम बोले तुम इसमें पुतना से रम होगे, इसमें कलर करोगे, तो अकाउंट्स अपनी accuracy और authenticity को खो देगा ना बाबुलाल, तो यह बाबुलाल हमारे प्यारे से हैंडसम से हैं, इनको देखिए, इकाते नासर, बतवा तो आप सही कह रहे हैं, तो इसलिए बाबुलाल को हम संझाए, कि सुनो बाबुलाल जी, यह अकाउंट्स है, तुमरा rough copy नहीं है, अब वही खाता नहीं है, कि ग वह राइट करने लगे, आप वाइटनर और करेक्शन तेप लगाने लगे, तक तो आप हद बदलू ले करते हैं, तो सुनिए, बाबुलाल तिसरा दिन दौरते हुआ है, कि जानते हैं सर, हम से ना ब्लंडर हो गया, देखिए ना सर, हम डेबिट बैलेंस बढ़ा कर दिखा फिर गवी पर चुटना से क्या कर दो? क्रेडिट कर दो. चौथे देखिए ना सर, देखिए ना, क्रेडिट जादा कर दिए हैं, हम इसको घटा दें सर, नीचे पैन से लिखके माइनस कर दें, हम पिर आटें इनको, क्या बाबुलाल जी, कि आपका रफ कॉपी है, कि जैसे मन की है? जैसे student का rough copy होता है ना, अपलाते हो ना मोड के एक ही में accounts, एक ही में law, एक ही में money banking, economic development खेचड़े बनाते हैं ना आप लोग rough copy है जी, कि accounts है accounts की अपनी क्या मानी जाती है तहसील, accuracy और authenticity अरे वो खो देगा मेरे भाई accuracy खो देगा तो क्या करना होगा? overwrite करना होगा? अगर तुमने credit जाता कर दिया था मतलब अगर तुम उस credit को घटाना चाहते हो तो minus मत करो तो क्या करोगे? अरे debit कर दोगे ना जी, debit कर दो simple यानि सर, यह तो golden rule होगी एक तरह से rectification of error के लिए yes my boys, बिलकुल golden rule होगी है आगे पढ़े हैं? अब देखिए सवाल क्या है? कि सर, accountant से क्या क्या गलती हो सकती है? पहला बुबा, first गलती recording में हो सकता है सर, recording का मतलब अब क्या बूलना चाह रहे हैं? ओहो, क्या हुआ? ठेक, बात कर लीजिए बहुत देर हो गया है continue करें? पहला गलती सुनिएगा accountant से क्या गलती हो सकती है? चले? दोस्त, उन्होंने recording में error कर दिया क्या कर दिया? recording में error कर दिया अब error भी कितने तरह का हो सकता है? दो तरह का both sided error? one sided error? छुड़ी इस बात को मैं आपको आगे बताएंगे error के बारे में दूसरी गलती क्या हो सकती है? totaling में? हो सकती है ना? उन्होंने totaling गलत किया हो? कम जोड़ा हो? कभी ज़्यादा दिखा दिया हो? ज़्यादा amount को कम दिखा दिया हो? कम amount को ज़्यादा दिखा दिया हो? सर पोस्टिंग में भी तो गलती हो सकती है? क्या को दिखा? पोस्टिंग में भी तो गलती हो सकती है? हाँ सर बिलकुल हो सकती है? पोस्टिंग में भी गलती हो सकती है? खेर अभी ज़्यादा दिमाग मत लगाएगे सवाल यह है कि accountant's mistake recording में भी हो सकता है, journal entry में भी हो सकता है, posting में भी हो सकता है, totaling में भी हो सकता है ओके, चलिए, तो page number two आप लिख लीजिएगा, देखिए, online में जो बच्चे पढ़ रहे हैं, वो video को post करकर आप page number two का पूरा detail note down कर लीजिएगा तो देखिए, अभी तक मैंने आपको कुछ पढ़ाया नहीं, मैंने सिर्फ अभी तक आपको क्या-क्या बताया, सती, sorry, बोलिए, प्रतिक साकीब जल्दी बताईए, पहला चीज़ आपको सिखाया, error किसे कहते हैं, rectification किसे कहते हैं, और error के golden rule क्या है, अगर गल्ती हो गई तो मुझे क्या करना चाहिए, पहला सवाल, अगर तुमने जादा debit कर दिया है, उससे, अगर तुमने जादा credit कर दिया, उससे debit कर दो, यह और debit करना है, तो और debit कर दो, यानि कि और debit होना चाहिए, तुमने कम debit किया है, तो debit कर दो, credit होना चाहिए था, तुमने कम credit किया है, तो credit कि करतो, सिंपल तरीका है, अच्छा, अब पैनिक नहीं होना है, अगर आपको कम भी समझ में आया होगा, तो आगे हम लोग और समझेंगे, तो पेज नमबर वन, पेज नमबर टू क्लेर है, ओके, तो ऑनलाइन में जो बच्चे पढ़ रहे होंगे, वो वीडियो को पॉस करक कि इसको लिख लेजिएगा, पेज नमबर थ्री पर आए, चलिए, अब यहां से काम की बाते शुरू होते जाएगी धीरे-धीरे, तैसे, पिटे, एक सवाल है, एरर हो गया, ठीक है, मानते सर बाबुलालाप की अकाउंटेंट है, अकाउंट्स ओफिसर है, उनसे मिस्टेक हो गई, उनसे गलती हो गई, हो गई तो हो गई, what is the need of rectification of error, क्या ज़रूरत है तैसिर, एक आदमी बीमार है, रहने तो, क्या बोलोगे, नहीं सर, ऐसे कैसे कर सकते हैं, सर, बीमार है तो इलाज होना ना, अकाउंट्स भी तो बीमार पढ़ गया है, अकाउंट्स बीमार न हो गया होगा, पोस्टिंग मेर हो गया होगा, सर, टोटिलिंग मेर हो गया होगा, बीमारी को छोड़ दीजिएगा क्या, इलाज नहीं होगी, अरे होगी ना, तो देखिए, कहता है, अब सवाल ये है कि rectification of error को rectify करने की क्या ज़रूर है था, यानि आपसे exam में question पूछेग अगर आप error को rectify नहीं करोगे, तो आपके जो accounting information है, accounting record है, वो गलत नहीं जी, आपने कहीं जादा debit कर रखा है, कहीं कम credit कर रखा है, जहां जादा debit होना था, वहां कम कर दिया, जहां कम credit था, वहां जादा कर दिया, कहीं कम जोड़ दिया, कहीं जादा जोड़ दिया, तो accounts क प्रफ कोपी की जैसा छोड़ दें मतल्ब लोग का भरोसा उठ जाए अकाउंट्स पर से आप क्या चाहते है अरे बूलिये मतल्ब क्या चाहते है अकाउंट्स पर से भरोसा लोगों का उठ जाए नहीं न तो भरोसा कब बना रहेगा जब वो एकुरेट रहेगा तब न तो एकुरेट कब रहेगा एरर को खोजा जाए और उसे एक्टिफाई किया जाए अब मेरे भाई अगर तुम रॉंग इनफॉर्मेशन से अकाउंट्स बनाए हो तो जाहिर सी बात है प्रोफिट भी गलत आया होगा और अगर लॉस आया होगा तो वो भी कलत आया होगा यह हो सकता है तुम कभी जादा प्रोफिट दिखा दिये होगे या कम प्रोफिट दिखा दिये होगे जादा लॉस दिखा दिये होगे या कम लॉस दिखा दिये होगे ये भी तो हो सकता है कि लॉस ना हो नहीं हो सकता है तुम capital expenditure को revenue expenditure बना दोगे तो भाईया मेरे लॉस में हो जाएगा तक कुछ भी हो सकता है अच्छा तुम जानते हो कि accounts क्या present करता है true financial position अरे बोलो न तो true कहा गया energy तुम लोग का यार ऐसे कैसे होगा थक कैसे जाते सकते हो तुम लोग मतलब दो class पढ़ लिए तो तुम लोग थक है नहीं ना हम थके हैं तब हम भी तुसुबस से class ले रहे चलो energy लाओ कितना लाना है accounts में इस बार तो थको मन ठीक है Twitter never wins and winner never quit ओके चलवाओ अब देखो अगर आपको financial position बताना है तो अब balance sheet किसी भी organization का क्या represent करती है financial position तो अगर आप error को नहीं rectify करोगे तो financial position सही रहेगा नहीं रहेगा पका चलवे तो यह basic बात हम आपको बताए अगर आपसे exam में कभी पूछ दे कि what is the need of rectification of error आप जवाब देगा क्या जवाब दोगे correct accounting record के लिए correct financial performance के लिए correct financial position को जानने के लिए ओके चलव तो यह बहुत बड़ी बात नहीं थी बहुत major बात नहीं थी major बात तो अब शुरू होगी सर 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 एरर कितने तरह का है सुनो मेरे भाई error is divided into two parts error of principle and clerkial error ठीक है? सुनियेगा error of principle and clerkial error clerkial error कितने पार्ट में है? दो error of omission यह दो पार्ट में है complete और partial अभी मत आप पुछो हम से कि क्या है principle? क्या है omission? हम सब बताएंगे आपको ओके? एक मिनुट चलिए आगे चलते हैं और फिर हो गया error of commission error of commission में क्या-क्या mistake हो सकता है? recording में, posting में, casting में और carry forward में mistake हो सकता है मतलब आपने opening balance गलत लिग दिया यनि balance carried down कुछ था और आपने brought down में कुछ और कर दिया एक होता है हमारा compensating error तो देखिए मैं आपको ये अभी नहीं बता रहा हूं कि error क्या है हम अभी आपको ये बता रहें कि error का कितना type है फिर हम one by one सभी topic में discussion करेंगे और हर एक variety पर questions भी बनाएंगे तो पहले frame कीजिए error कितने part में divide है दो error of और clerkial error clerkial error कितने part में है तीन error of omission error of commission or compensating error error of omission कितने तरह का है दो एक होता है complete omission एक होता है और error of commission कितने part में है तीन error of recording error of posting error of casting error of carry forward पका चाहिए आगे पढ़ें चाहिए तो सर ये तो आपने kind of error बता दिया हाँ बिलकुल बता दिया सर शुरू कहां से कीजिएगा भाया error of omission से शुरू करेंगे क्यों सर मज़ा आएगा इसलिए चले सुनिए सर अभी तो थोड़ा दिर पहले आप भासन दे रहे थी error of omission दो तरह का है परते एक क्या हुआ नीद आ रही है तुमको हम ठके हैं हम energy में हैं न हम भी तुपढ़ा रहे हैं सुबसे तो फिर तुम क्यों ठक रहे हैं बार बार तुमको नीद आ रही है हम ठंडा पानी फेक देंगे चले शुरू करें आजो तो error of omission पर आते हैं सबसे पहले ये बताए ना कि ये जो error of omission ये है क्या देखो मेरे भाई कहता है this error arises when transaction is completely or partially omitted to be recorded यानि तुम record करना भूल गे तुम record करना छोड़ती है समझे या तो तुम post करना भूल गे दोस्त journal entry में completely recording ही नहीं किये laser में posting छोड़ दिये अच्छा सर ये error of omission का exact मतलब क्या होता अमित हो गए भूल गए छूट गया रह गया अच्छा अब ये भी दो तरह से हो सकता है पूरा तरह से छूट गया या पार्शल छूट गया है ना अच्छा देखो omission दो जगह हो सकता है दोस्त हम books of accounts में record ही नहीं किये मान लो journal entry में लिखना ही भूल गया जर्नल में तो लिखे laser में पोस्ट करना भूल गया है ना याद है सुबह हम लोग installment payment का जब एक दिन class चल रहा था सुबह नहीं एक दिन पढ़ रहे थे तो उस दिन भी एक mistake हो गया था चानक से एक amount record करना भूल गया साकिप तुरंत याद किया सर विडियो इंट्रे छुट गया है ना तो जर्नल में छुट गया तो लेजर में भी छुट गया हो जाता है आईए अब सुनिएगा यह भी दो तरह का है एक होता है error of complete omission अब तब हम completely जिसको पूटे ना totally अच्छा सर यह error of complete omission क्या है देखिएगा और online वाले बच्चे तो और attentive होकर सुनिएगा हम एक एक example से आपको समझाने की कोशिस कर रहे है देखिए पहले आप example समझेगा तब आपको यह theory clear हो जाएगा goods purchased on credit हम लोगों ने उधार पे goods लिया किसे लिए साकिर किसी से भी नहीं Mr. X से और इसको purchase book में हम लिखना ही भूल गए अचा सोचो इसका journal entry काईदे से क्या हुआ होगा purchase account debit to Mr. X अब तुम सोचो जब तुम purchase goods में लिखना भूल गए तो तुम्हारा purchase book जो balance show कर रहा है वो गलत show कर रहा होगा ना कम दिखा रहा होगा ना येस तो ऐसे omission को हम क्या बोलते हैं complete omission हम Mr. X का recording ही भूल गए पैसे complete है ना मैंने ये कहा कि मैंने आधा मांट लिखा नहीं मैंने कहा तूरा गलत हो गया complete हो गया आगे चले ठेक है good sold on credit to sham not recorded in sales book अच्छा Mr. Sham को हम लोगों ने उधार product बेचा और sales book में लिखे ही नहीं तो आपको क्या लगता है ये जो error हुआ ये जो omission हुआ ये जो हम record करना भूल गए लिखना भूल गए sales book में ये partial है कि complete है complete है ओके furniture हमने उधार पे बेचा ठीक है furniture sold on credit to mohan recorded in journal proper but omitted to be posted journal proper में लिख दिये कहां भूल गए posting में भूल गए तो कैसा error हुआ partial हुआ कि complete हुआ अरे amount पूरा छोट गया तो complete है ना complete error है sorry complete omission है अब theory समझें ओके एक चीज देख लीजिएगा तू glass पर नहीं नारा है complete omission पर आते हैं चले देखिए कहता this error arises when any transaction is not recorded in books of क्या originally यानि आपने complete omission कब होगा complete omission तब होगा जब आपने पूरी तरह से transaction का recording भूल गए ओके या यह भी हो सकता है कि आप journal में तो लिख दिये लेजर में पूरी तरह से छोड़ दिये आगे बढ़ें अब एक बात समझिएगा ऐसा error जब आप laser में पूरी तरह से छोड़ दिजिएगा तो यह trial balance पे कोई effect नहीं डालेगा अब सुचो ना आप दोनों transaction ना छोड़े यार transaction का दो aspect होता है ना debit और credit तो जब तुमने recording किया ही नहीं जर्नल में तो ना debit में कुछ गिया ना credit में कुछ गिया तो trial balance को उसका error दिखेगा पता चलेगा नहीं फिर सोचो तुमने जर्नल में तो लिख दिया और पूरी तरह से laser में record नहीं किया तो ना तो laser में debit side गया और ना credit side गया तो trial balance में यह पता चलेगा तो अगर आपसे exam में कोई पूछता है कि जो complete omission है this error does not affect trial balance yes or not तो जवाब क्या दिजिएगा नहीं है yes complete omission जो होता है वो trial balance में detect नहीं होता है को दिक्कत पक्का आगे बढ़ें तो कभी भी आपसे कोई पूछे कि complete omission क्या है तो क्या जवाब दिजिएगा वैसा error जो books of original entry में record ही नहीं हुआ या journal में तो लिखा गया ये भी हो सकता है देखिए पहला समझेगा जर्नल में पूरी तरह से नहीं लिखाया ये भी complete omission कहलाता है ये journal में तो लिखा गया लेकिन trial balance में पास ही नहीं हुआ ये भी क्या कहलाता है complete omission क्या हो गया चैसे तरह के error trial balance को effect करेंगे नहीं करेंगे जैसे आप देखो ना मैंने जितना भी example लिया आप sales purchase book में लिखे ही नहीं sales book में लिखे ही नहीं furniture का entry तो कर दिये थे लेकिन तुम posting भूल गया है तो हम दोनों mistake दिखाए तुमको ये जैनल में नहीं गया ये original book कहिए वहां भी नहीं गया दो example में और जैनल प्रॉपर में तु गया लेकिन laser में नहीं गया तो ऐसे error को क्या बोलता है complete omission कोई दिखाए चले एक मिनट के लिए तो complete error समझ में आया पक्का error of complete omission clear हो गया आगे बढ़ें चले अब आते हैं देखिए अब हम थोड़ा सा आपको comparative बताते हैं बढ़ जो error of omission है ना error of omission के exact मतलब क्या है online वाले बच्चे video pause करकर के notes लिख लिजिएगा error of omission क्या है ध्यान से समझेगा देखिए this is simply a failure to record an item हम fail कर गए क्या करने से लिखने से अब देखिए दो जगह mistake हो सकता है पहला original entry book of original entry मतलब journal में या subsidiary book में एक और जगह mistake हो सकता है पोस्टिंग में हो सकता है ना तो देखिए हमारे पास यह दो तरह का है एक हमारे पास complete commission एक है पार्शिट पार्शियल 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 तुम क्लास में फोन चला रहे ध्यान नहीं देखिए कौन कौन सा omission हो गया complete और partial complete omission में क्या होता है दोस्त देखिए इस situation में transaction ना तो journal में record हुआ और ना तो subsidiary book में मतलब आपने ना देखिए कुछ कुछ जो special transactions को subsidiary book में लिखते है ना जैसे purchase हो गया credit purchase credit sales sales return purchase return भाया मेरे ना तो transaction journal में ही लिखाया और ना subsidiary book एक error journal में अगर लिखा गया तो laser में post होना छूट गया वह भी पूरी तरह से छूट गया यह दोनों error अपने आप में क्या है complete omission है अब सुनिएगा दोस complete omission के case में क्या होता है कि trial balance के error को पकड़ पाना मुश्किल हो जाता है आप सुचो ना जब पूरी तरह से transaction record ही नहीं हुआ दोस्त होगे no तो क्या complete omission trial balance पे effect करेगा no अब partial omission क्या होता है देखे इस situation में transaction क्या है journal और subsidiary book में record हुआ लेकिन लेजर में post नहीं हुआ अब यहां पर एक matter समझेगा पोस्त हुआ भी और हमने posting कर दिया 900-900 debit में भेज दिया 900 credit में भेज दिया 900 तो भया यहां पर problem है या one-sided एक जगह लिखे और दूसरा नहीं लिखे वहाँ भी problem है तो sir ऐसे situation में partial commission में हमारा trial balance agree नहीं होता है और इस तरह की mistake को हम trial balance में क्या कर लेते हैं पता चल जाता है partial omission हमेशा क्या हो जाता है पता चलता है को दिकर चलिए कुछ questions किया जाए copy निकालिए यह तो बैठी रहेता है चलिए निकालिए कुछ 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 चलिए जल्दी-जल्दी copy मिखा लिए साथ में बनाईएगा आप लोग कुछ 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 तुछ सर्स होना चाहिए था, कितना, 170, 170, होना चाहिए ना, लेकिन क्या हम लोगों ने रिकॉर्ड किया, नो, एरर तो हो गया, एरर तो हो गया, पहसी, कैसा एरर हुआ बचे, ओमिशन हुआ, एरर आफ, ओमिशन, ओमिट हो गया, छूट गया, इस ओमिशन को कैसा बोलेंगे, पार्शल की, कंप्लीट, कंप्लीट, तो भाईया मेरे, इसका गोल्डन फूल है, जिसको डेबिट होना था, डेबिट नहीं हुआ है, डेबिट कर दो, जिसे क्रेडिट होना क्रेडिट नहीं हुआ है, क्रेडिट कर दो, तो करो इंट्री, राम अकाउंट डबिट टू सेल्स, एक सो सतर, एक सो सतर, चलो, करो इंट्री जल दिसे, आगे चले, चलो, देखिए, गुड्स, कॉस्ट कितना है, एक हसार, पका, चलो, एसका सल्स प्राइस कितना है, तेकन अवे, बाइ प्रोप्राइटर, वेर नॉट रिकॉर्डड एनिवेर, आप जानते होना, जब भी, प्रोप्राइटर ने विड्ड्रो करता है, इसको क्या बोलता है, यानि ओनर ने प्रोप्राइटर ने विड्ड्रो की और ड्राइटर ही नहीं, इंट्री हुआ ही नहीं, एरर तो है, पहले ये बताओ, एरर है की नहीं, एरर है, अगर एरर है, तो इसका क्या होना चाहिए, rectification होना चाहिए कैसा error है complete omission तो entry करो ना क्या entry होना चाहिए बताओ तो हमको drawing account a bit too cash वो cash withdraw किया है goods भी withdraw किया है ना तो क्या entry होगा goods बोलोगे खाली बोलो ना कान लाल कर देंगे मार के goods account debit to purchase और कहरे हो drawing account debit to purchase कुछ याद नहीं रखते हो क्या journal entry होगी drawing account debit to purchase क्योंकि जो goods purchase करके लाए थे वो घट जाएगा ना तो drawing account debit to purchase कितने में purchase करके लाए थे कॉस्ट कॉस्ट इंट्री में होगा हाँ वन थाउजन वन थाउजन पता है कुछ बच्चा ना ये सोच रहा होगा drawing account debit to goods अरे goods थोड़ी लिखा जाता है goods के बदले purchase और sales use होता है ना तो भाईया मेरे जो तुम goods से स्तमाल कर रहे हो जाहिर सी बात है खरीद कर लाए होगे है ना तो जब honor अरे सुनो ना जी परती body चेक कर रहे हो तुम अपना हाँ देखो न हम पढ़ा रहे हैं इसे देख रहे हैं पुला कि कितना हो रहे है एक दम धर देंगे भी हम तुम तुम मारेंगे एक चमाट हम जानते हैं कि तुम जाते हो इसका क्या मतलब चलो तो इंट्री क्या हो जाएगा drawing account debit to purchase account लेकिन याद रखीगा sales value नहीं लिखना है कौन सा value cost value जी फर ओके चली आते हैं हाँ ये वाला परतिक चलो ध्यान दो बताव question पढ़के goods cost 2,000 sell price 24,000 distributed as free samples प्रस्पेक्टिव क्रिश्टिमर्स वार्माट प्रिट्वियर यानि आपने advertisement किया और advertisement पे goods बाटा आपने goods बाटा इसका मतलब वा goods खरीद कर लाया होगा ओके पहली बात आपने as a free sample बाटा free sample क्या है advertisement और आपने पूरी तरह से recording ही नहीं किया तो भाईया ये error तो है कैसा error है complete omission है है ना तो तहसी क्या entry कर दे यार advertisement account debit to क्या हो जाएगा advertisement account debit to purchase तो इंट्री कर देंगे advertisement या free sample कुछ भी लिख दीजिए सबसे बहतर रहेगा advertisement advertisement account debit to purchase अच्छा purchase को हम लोग credit क्यों कर रहे हैं क्योंकि तुम जितना भी stock मंगाए हो वो धीरे-धीरे क्या हो रहा है घट रहा है तो entry क्या कीजिएगा पहला entry advertisement account debit to purchase account very good और जो बच्छे ऑनलाइन में पढ़ रहे हैं ना वो क्या कीजिएगा कि सबसे पहले आप question note down कर लीजिएगा तब ही जाकि आपका systematic notes create हो पाएगा आजाएं d number point पे पढ़ो तु प्रतीक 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 अच्छा राम ने मुझे रिटर्न किया इसका मतलब मैंने राम को बेचा होगा very good अच्छा इसका मतलब आपने sales return में record नहीं किया तो sales return में recording क्या होना चाहिए sales return account debit to Mr. Ram Yattu Ram's account कितना कितने का goods return किया है obviously sales return है तो sales price पर ही होगा very good तो entry क्या कीजिएगा entry कीजिएगा sales return account debit क्योंकि sales credit होता है दोस्त तो sales return क्या होता है debit तो sales return account debit to Ram's account 3600 आगे पढ़े है चलिए टी नंबर पे आईए हाँ ठीक है हाँ ठीक है इंस्ट्रुमेंट्स बनाए हो और इसका use आपके ही factory में हो रहा है और इसका कोई adjustment नहीं है आप ही बताऊना इसका मतलब indirectly है में एक assets create किया आया भाया मेरे टूल एक assets है ना जी है ना assets is always debit इसमें मेरा दो चीज़ लग गया material लग गया और wages लग गया लेकिन क्या मैंने इसका recording किया तो recording कर दे है tools account debit to purchase अच्छा purchase में क्या गया पता है material material हाँ और मैंने wages कितना पे किया 400 तो जैसे देखिया assets खरीद कर लाते थे तो ये entry करते थे भूगा मानलों ये tools purchase करके लाते तो यही ना लिखते tools account debit to cash या bank तो भाया मेरे हम खरीद कर नहीं लाए तहसीन समझो ना हम tools खरीद कर नहीं लाए हमने अपने factory का material दिया और factory के labor के मदद से बनाया तो भाया मेरे tools तो मेरा हर हाल में assets है तो मैंने assets को debit कर दिया किस दो चीज से बनाया material से बनाया तो material को हम purchase लिखते हैं ना क्योंकि purchase करकर लाए है two wages, simple जी सरु F number या यानि आपका 660 रुपय का telephone bill बकाया है और आप जानते हो मैं outstanding liability होता है तहसेन पुरी तरह से omit हो गया हम record करना भूल गया बताओ इसका entry क्या होना चाहिए outstanding bill बताओ क्या होगा telephone charge telephone charge बाकी है तो charges कहोंगे telephone charges कहो telephone charge account debit to outstanding telephone charges अरे भया liability होता है liability is always credit telephone charges expense है तो debit कर देंगे कहां बोले तुम जबरदस्ति का यहीं बोले सरु बोले कहां मन में रख लिए मन में रख लिए तो telephone charges account debit to outstanding telephone charges इस पर आजाओ credit sell of old furniture to rohan आपने credit sell किया रोहन को और omit कर दिया post पे बताओ तो क्या हींट्री होगा पर बताना नहीं तो अभी मुदर के आएंगे तुम लगा देंगे तुमको बस खाली gym body बताओ साकीर rohan account debit to sales अब हम धर देंगे तुम तुम stock बेचे हो कि sales लिख रहे हो क्या बेचे हो तो इंट्री क्या होगा mohan account debit to recording हुआ recording हुआ record करो नहीं हुआ कितने गदे हो वो record नहीं किया था तुम लोग इतना मारेंगे ना तुम नहीं हो सही में एक्दम होस में नहीं हो क्लास में इतना जिम्मत करो कि शान होते हो ते पगला जाते हो अरे भाई मेरे पोस्टिंग नहीं हुआ है जर्नल हो चुका है तो फिर से जर्नल करवाओगे पगलेट तुम लोग का तुमनों का तुम लो ब兄के दिमार जगा पे है बोल this कि मेरे उतलु का सबक्रण कर रहा है शयलया भाया मेरे इनहो होने पोस्टिंग छोड़ा नहीं जर्नल बेंटरिक तो हो गया तुम लोग एक्जाम में भी रहते हैं तो इंट्री कर देते हैं क्या करें तो इसका तो टेक्निकल इश्यो था ना चलिए देखिए क्या लिखा हुआ है एक्स्प्रेनेशन अब बताइए तो अभी एक्जाम में ये क्वेश्चन रहता है तो आप लोग तो इंट्री पास कर देते भाईया उसने स्रीफ पोस्टिंग का मिस्टेक किया है पोस्टिंग का इफेक्ट लेजर में जाता है जर्नल सही है जर्नल उसने बनाया है चलिए तो हम लोग कौन सा टॉपिक पढ़ रहे थे एरर ओफ ओमिशन बोलिए यहां तक कोई दिक्कार नहीं ना चलिए पार्शल एरर को नेक्स्ट वीडियो में करते हैं जी सर ओके चलिए चलिए तो पार्शल ओमिशन को समझ ले बहुत समय नहीं लगेगा हमारा पेज नमबर 7 complete हो जाएगा जी सर देखे बवा पार्शल का मतलब क्या है ओके देखे ध्यान से समझ यहां पार्शल मतलब आधा यानि कि वयसा एरर जो complete नहीं है वयसा एरर जो complete नहीं है तो सर complete error तो trial balance में नहीं मिलते हैं लेकिन partial error partial error जो है trial balance को effect करते हैं जबकि complete error trial balance को effect नहीं करते हैं इसलिए पकड़ाते नहीं है जैसे एक example देखिए transaction correctly recorded in books of original entry मतलब journal entry मैंने सही pass किया या मैंने subsidiary book में सही record किया लेकिन जब laser में post करना था तो छूट गया तहसीन कैसा error हो गया पास ये example देखिए credit seller goods to sham मैंने sham को goods credit पर बेचा recorded in a sales book sales book में लिख दिये but omitted to be posted in sham's account sales book में लिख दिये लेकिन sham के account में अब पता हो तो पता चला कि sham का जो balance है वो कम दिख रहा है और sales का balance ज़्यादा दिख रहा है तो trial balance में तो error दिखेगा ना यार है ना तो partial omission में क्या होता है कि एक recording हो जाती है journal में लिखा गया posting नहीं हुआ या posting हुआ तो आधा हुआ एक में हुआ एक में नहीं हुआ एक में ज्यादा amount एक में कम amount इस तरह के error को हम क्या बोलते है partial omission चलिए यहां तक कोई दिखाग तो अगले class में हम लोग फिर देखेंगे error of commission जिसके अंदर error of recording होता है casting का error होता है posting का error होता है carry forward का casting का मतलब हम लोग totaling में mistake कर देते हैं recording में mistake तो यह सब detail में हम लोग अगले class में बात कर लेगे यह कोई problem फिर error of commissions को समझेंगे यह सब क्या है यह सब अच्छे से समझ लेगे ओके आज के लिए इतना ही thank you everyone